जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gaotak एग्जाम स्टडी प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आरआरबी ऑफिशियल पे यहाँ पर एक नोटिस जारी हुआ है। क्या है नोटिस है, आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये अट्ठाईस तारीख को ही नोटिस जारी हुआ है। तो इस नोटिस को एक बार दिखाना चाहूँगा आप सभी को। तो फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये नोटिस जो है ये है कि यहाँ पर जो है आपको अपना सजेशन देना है और ये जो लिंक है वो एक्टिव हो चुका है, यानी कि 28 से लेकर के आपका 16 तक ये लिंक एक्टिव रहेगा। आपको अपना सजेशन, आपकी आपकी जो क्वेरी है वो कैसे यहाँ पर आपको फिलअप करनी है, वो सारी चीज़ आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। उस लिंक पर आपको लेकर के चलता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, एक लिंक आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये लिंक जो है एक्टिव हो गया है। तो इस लिंक पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जिस तरीके से आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इस यहाँ पर पेज पर जाने के बाद आप सभी को यहाँ पर जो है, यदि आप Rrb ntpc के हैं या आरआरसी ग्रुप डी के हैं, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है जिस भी आप यहाँ पर जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पर आप एलिजिबल हैं उस पोस्ट को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। मैं उम्मीद करता हूं ज़्यादातर स्टूडेंट्स दोनों ही पोस्ट को यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो सबसे पहले आपको किस पर क्वेरी देनी है उस पर आप उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर आरआरबी ग्रुप ग्रुप डी को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद जो यहाँ पर आपको जोन सेलेक्ट करना है, जिस भी जोन से आप, जैसे कि यहाँ पर भोपाल है, मुंबई है, इलाहाबाद है, जिस भी जोन से उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सबमिट कर देंगे। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पर एक सबसे पहले यहाँ पर आपका नेम मांगेगा। यहाँ पर आपको एक तो कैंडिडेट नेम जो कि आपने फॉर्म फिलअप करते समय रखा था, एक रजिस्ट्रेशन नंबर वो आपका जो होगा आरआरसी ग्रुप डी का, एक तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर जो है वो फिलअप करना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और किस स्टेट से आप आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको, यहाँ पर सिलेक्ट करना है आपको जिस भी स्टेट से आते हैं आप। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपका जो इशू है उस इशू को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जैसा कि I am agree with यहाँ पर CBT 2, तो नॉर्मलाइजेशन आप कैंसिल कराना चाहते हैं CBT 2, तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आप जिस भी यहाँ पर जो आपका जो भी इशू है, आपका मान लेते हैं यहाँ पर दो इशू हैं, तीन इशू हैं, जिस भी इशू को लेकर ज़्यादातर स्टूडेंट्स दो या तीन इशू लेकर बैठे हैं, तो उन सभी को पहले क्या करना है, जैसे आपको इशू आरआरसी पर तीन इशू हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर है कैंसिल कराना है, CBT 2 पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर उसके बारे में यहाँ पर तीन सौ मैक्सिमम तीन सौ लिख सकते हैं, उससे कम भी लिख सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप यहाँ पर लिख करके इसे सबमिट कर दें। उसके बाद सबमिट करने के बाद तुरंत इसी वेबसाइट पर आपको फिर से जाना है और उसके बाद फ्रेंड्स यदि आपके दो तीन इशू हैं तो आपको यहाँ पर फिर से, जैसे कि आप सभी यहाँ पर लिख पा रहे हो, देख पा रहे होंगे, यहाँ पर इंक्रीज कैंडिडेट वैकेंसी डीवी के लिए जो है रेशो जो है इसको इंक्रीज करने के लिए आप कह रहे हैं, तो आपको इंक्रीज करना है दोबारा से और फिर फिर यहाँ पर उसके बारे में लिखना है और फिर से सबमिट कर देना है। यानी दो तीन बार आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, जो जो आपकी क्वेरी है उन सभी को सबमिट कर सकते हैं। इसी प्रकार मैं आपको लेकर के चलता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको लिख करके सबमिट कर देना है। अब बात करेंगे जैसे कि यहाँ पर आप अब बात करेंगे ntpc की, जैसे कि यहाँ पर आपको जाना है ntpc वाले वहाँ को आपको ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। जो जितने भी स्टूडेंट ntpc से आते हैं, इंटर वाले हों चाहे वो ग्रेजुएशन वाले हों, तो यहाँ पर जो है सभी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आरआरबी सिलेक्ट करना है, कोई भी आरआरबी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद वही प्रक्रिया आपको यहाँ पर यहाँ पर भी दोहरानी है। अपना ntpc का roll number, name, date of birth, roll number नहीं है तो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है और ये डालने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। ये तीन चीज़ तो आपको मेन है, ये डालनी है। उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका जो इशू है, तो यहाँ पर जो इशू कौन कौन से हैं आप सब यहाँ पर देख पा रहे होंगे आपके सामने I am agree with you result, तो यहाँ पर जो है यानी कि आप इस रिजल्ट से एग्री हैं तो आपको इस वाले पर देना है। तो मुझे लगता है कोई भी इस रिजल्ट से एग्री नहीं है। नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन जो है आपका, उसके मार्क्स को लेकर के आपको दिक्कत है तो इस पर भी आप यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। फाइनल आंसर की को लेकर भी कोई भी क्वेरी है तो वो भी कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर आपको आपको सबसे पहले यहाँ करके आना बीस गुना यूनिक कैंडिडेट CBT 2। तो ये जो है सबसे मेन जो मुख्य बात थी, इसी मांग को लेकर के हम ज़्यादातर प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो आप सभी को ये मांग सबसे पहले सबमिट करनी है। इस पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इशू लिखना है, जो भी आपको यहाँ पर कम से कम आपको मैक्सिमम तीन सौ तीन सौ करेक्टर्स यहाँ पर होने चाहिए, कम से कम कुछ भी चल सकता है यहाँ पर आपको जो है। तो यहाँ पर मैक्सिमम 300 यहाँ पर करेक्टर्स में आप लिख सकते हैं और हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद फिर भी यदि आपकी कोई क्वेरी है तो फिर से यहाँ पर ओपन करेंगे और आपको यहाँ पर अन्य जो है आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप किसी भी कट ऑफ को लेकर के आपको लगता है कट ऑफ हाई गया है तो इस पर भी आप क्वेरी दे सकते हैं यहाँ पर। तो इसी प्रकार से सभी पर आप क्वेरी यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आप देने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। तो आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस प्रकार की इशू को यहाँ पर जो है सबमिट करें, ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म सबमिट करें, जिससे कि आरआरबी को पता चल सके और हमारा जल्दी से जल्द जो, जो रिजल्ट है वो जारी हो चुके, जिससे कि हमारी छात्रों की जो मांग थी वही पूरी हो सके। तो फ्रेंड्स यही सारी जानकारी देने के लिए वीडियो बनाया गया है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।